तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Ashu trick zone में। तो अभी Flipkart में एक प्रॉब्लम चल रहा है, सभी का Flipkart अकाउंट में suspicious activity detected ऐसा लिख के आ रहा है। तो आपके अकाउंट भी ऐसा लिख के आ सकता है। तो आप एक गलती कर रहे हो, आप हो सकता है एक गलती कर रहे हो जिसके वजह से आपका suspicious activity detected में भी आ सकता है। तो आपको क्या करना है, पहले मैं, मैं अभी जो रीज़न बताऊंगा तो उसको आप अगर कर रहे हो तो अभी से उसको बंद कर दो, नहीं तो आपका बहुत सारे लोगों का अभी आ रहा है suspicious activity detected, तो आपका भी आ सकता है, तो आपको भी सतर्क रहना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी हमारा टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं कर रहा है तो अभी जाके ज्वाइन कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके उसमें से लिंक से क्लिक करके टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए। वहाँ आपको छोटा बड़ा अपडेट देखने को मिलता है एंड इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए। तो Flipkart का अकाउंट जो suspicious activity detected आके आ रहा है, तो Flipkart का अकाउंट बैन दो तरह का होता है। तो पहला वाला है आपका अकाउंट में जो है suspicious activity detected लिख के आ जाएगा, जिसमें से आपको Flipkart का जो रिवार्ड है गेम में, जो Flipkart का वीडियो का रिवार्ड है, आप क्लेम नहीं कर पाओगे। आपका suspicious activity detected आएगा, मतलब आप कोई भी रिवार्ड क्लेम नहीं कर सकते, आपका कोई भी रिवार्ड क्लेम नहीं होगा। एक दूसरे तरह का आता है, बैन हो जाता है आपके अकाउंट, जिसमें आपको आपका आप में से आपका अकाउंट रिमूव हो जाएगा एंड आप दूस, दूसरे बार इसको लॉगिन नहीं कर पाओगे। उसमें लिखा आएगा कि आपका अकाउंट इनएक्टिव है, प्लीज़ कॉन्टैक्ट कस्टमर सर्विस। ये दो तरह के होते हैं। तो पहले वाला जो आता है वो अभी बहुत बार मतलब बहुत लोगों के हो रहे अकाउंट बैन, जो suspicious activity detected reward उनका क्रेडिट नहीं हो रहा है। तो वो क्यों हो रहा है, अभी एक प्रॉब्लम चल रहा है Flipkart में। तो पहला बात है आपको चेक कर लेना है आपके अकाउंट में जो आपका अकाउंट में जो नंबर लॉगिन है वो कोई भी अकाउंट मतलब कोई भी मोबाइल में दू, दूसरा मोबाइल में लॉगिन नहीं होना चाहिए, मतलब आपका एक नंबर एक ही मोबाइल में लॉगिन होना चाहिए। तो आप अगर एक ही टाइम पे दो मोबाइल या फिर तीन मोबाइल में आपका नंबर लॉगिन करके रखेंगे तो आपका अकाउंट suspicious activity detected लिख के आ, आ सकता है। तो आ, दूसरा बात है आपका अकाउंट आपके मोबाइल में एक ही मोबाइल में अगर Flipkart का दो दो अकाउंट आप यूज कर रहे हैं तो आपका एक अकाउंट में suspicious activity detected आ सकता है। तो आप अगर क्लोन यूज कर रहे हैं, खास करके क्लोन अगर आप यूज कर रहे हैं Flipkart का, तो आपका ऐसे आ सकता है। तो जो इनबिल्ट क्लो क्लोन होता है, मतलब रेडमी का या है या फिर रियलमी का, जो पहले से कंपनी देख के रखता है क्लोन आपका सिस्टम, तो उसमें थोड़ा कम प्रॉब्लम है, मतलब रिस्क है, लेकिन आ, कम रिस्क है उसमें। लेकिन जो एक्सटर्नल क्लोन आप डाउनलोड करके आप क्लोन करते हो तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम होता है, उसमें से आपका अकाउंट बैन होने का बहुत चांसेस है। तो आप उसको देख के ध्यान रखना। तो अभी बहुत सारे लोगों का जो Flipkart account suspicious activity detected दिखा रहा है वो प्रॉब्लम है। तो आपको flipkart video का गेम खेलने के वक्त आपको ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, एक क्विज है यहाँ पे, फैंटास्टिक क्विज। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक जो है बहुत सारे लोगों का ये जो आ, कुछ क्वेश्चन होता है यहाँ पे स्टेज वन पे आपको सुपर कॉइन मिलता है, जेम्स मिलता है। तो आपको बहुत लोगों का क्वेश्चन रिपीट होके आता है, तो उसमें आपको बहुत सारे लोग नौ मतलब दस सेकंड जो क्वेश्चन का टाइम होता है आंसर देने के लिए, आप एक सेकंड में भी रुक नहीं रुक के उसमें आंसर को लगा देते हो। तो इसमें क्या होता है, आपका एक इंटेलिजेंस होता है जो Flipkart में, वो डिटेक्ट कर देता है आपके अकाउंट में। आप आ, मतलब क्वेश्चन आते ही आप आंसर दे देते हो, मतलब Flipkart को लगता है कि आप कुछ हैक यूज कर रहे हो, इसलिए वो आपका अकाउंट को सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड पे डाल देता है। तो उसमें आप क्या कर आ, क्या होगा, तो आपका अकाउंट जो रिवार्ड होगा आपका क्लेम नहीं होगा। तो आपको ये जो गेम्स खेलना है, तो ये गेम खेलने के बाद आपको दो से तीन सेकंड रुक जाना है। देन क्वेश्चन को क्वेश्चन रीड करने के लिए जितना टाइम लगता है आपको उतना टाइम लेके आपको आंसर पे दबाना है, या फिर कुछ समय रुक के आपको आंसर पे दबाना है। देन यहाँ पे आपको अकाउंट जो बैन हो जाता है बहुत सारे लोगों का, तो आपको क्या करना है, आपको एक ऑर्डर को बार बार आ, मतलब कैंसिल करके आ, उसको प्लेस करना नहीं है। मतलब दस बार बार अगर आप ऑर्डर को कैंसिल कर देते हो, आपका कैश ऑन डिलीवरी मतलब कैश ऑन डिलीवरी डिसेबल हो जाता है, या फिर आपका अकाउंट को ही बैन कर दिया जाता है। एंड अगर ज़्यादा रिटर्न करते हो आप तो उसमें भी आपका अकाउंट बैन हो सकता है। एंड नेक्स्ट आता है, आप अगर एक प्रोडक्ट को बार बार ऑर्डर करते हो, मतलब आप हाई क्वांटिटी में ऑर्डर करते हो, जैसे कि एक आ, मतलब एक टूथपेस्ट हो या फिर एक स्मार्टफोन हो, आप पंद्रह बीस क्वांटिटी ऐसे ऑर्डर कर दिया एक स्मार्टफोन को, तो Flipkart समझ में लगता है कि आप रीसेल करने के लिए इसको ऑर्डर किया है, तो आपको वो आपका अकाउंट को बैन कर देते हैं, आप उसको दोबारा लॉगिन नहीं कर सकते हो।
एंड
तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आपका हाई क्वांटिटी चाहिए तो आपको एक बार Flipkart कस्टमर मतलब कांटेक्ट कर लेना है कि आपको हाई क्वांटिटी का जो प्रोडक्ट चाहिए वो आपका ऑर्डर प्लेस कर देंगे, या फिर आपके आप उनसे परमिशन लेके ऑर्डर प्लेस करना।
मतलब।
वैसे आप ऑर्डर प्लेस करोगे तो आपका अकाउंट बैन हो सकता है अब अगर आप हाई क्वांटिटी का ऑर्डर कर सकते हो। तो बात आया है कि अगर आपका अकाउंट अभी बैन हो चुका है या फिर सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड अभी लिख रहा है, तो आपको क्या करना है अब। तो अभी अगर आपका अकाउंट सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड या फिर बैन हो गया है तो उसका 99% चांसेस है कि वो अभी रिटर्न नहीं आने वाला, मतलब आपका अकाउंट अनब्लॉक नहीं होने वाला। तो वो क्या करेंगे, आपको क्या करना है, सिंपली आपको कस्टमर केयर से फ़ोन कर देना है। कस्टमर केयर का नंबर है one eight zero zero two zero two nine eight nine eight. आपको सिंपली उस उनके नंबर पे आपको कांटेक्ट करना है। तो वो अगर आपका अकाउंट को अनब्लॉक कर देंगे तो अच्छा बात है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर केयर आपका अकाउंट को अनब्लॉक नहीं करेंगे। अभी अनब्लॉक नहीं हो रहा है अकाउंट तो आपको ट्राई करना है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि आपका अकाउंट अनब्लॉक नहीं होगा। जिनका सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड दिखा रहा है, आप उसमें सिंपली ऑर्डर कर सकते हो, आपका सुपर कॉइन वहाँ से भी आ सकता है, लेकिन आप उसमें गेम अभी नहीं खेल सकते हो तो आपका गेम नहीं होगा, अभी आपका गेम का रिवार्ड क्रेडिट नहीं होगा, तो आप उसमें शॉपिंग या फिर कुछ कर सकते हो। देन जिनका इनएक्टिव दिखा रहा है वो कस्टमर केयर से बात करके उसको एक्टिव कर सकते हो, उसमें चांस है। लेकिन जो सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड दिखा रहा है उसमें आपका जो अनब्लॉक होने का चांस कम ही है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो इसके अनब्लॉक होने का चांस कम है, तो आपको जो मैंने रीज़न बताया उसमें से आपको ध्यान रख के Flipkart को यूज़ करना है, देन आपका अकाउंट ब्लॉक नहीं होगा।